अभी हमने जो है बीएसएससी का जो ऑनलाइन फॉर्म फिल किया जा रहा है इंटर लेवल भर्ती का, उसका जो एक वीडियो बनाकर आपको प्रोवाइड करवाया हुआ है, जिसमें मैंने आपको जो है फॉर्म फिल करके बताया हुआ है कि आप कैसे फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उस वीडियो के नीचे जो है काफ़ी सारे हमें कमेंट देखने को मिला हुआ है कि इसमें जो है पोस्ट प्रेफरेंस नहीं दिया जा रहा है, तो पोस्ट प्रेफरेंस हम कैसे देंगे, उसके रिगार्डिंग इस वीडियो में हम बात करेंगे। इसके साथ ही साथ काफ़ी सारे लोगों ने पूछा हुआ है कि हमारे पास जो टाइपिंग सर्टिफिकेट मतलब हमने जो टाइपिंग किया हुआ है उसका सर्टिफिकेट नहीं है, या फिर हमने जो कंप्यूटर का कोर्स वाला सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है वो भी सर्टिफिकेट हमारे पास नहीं है, तो क्या हम फॉर्म को फिल कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, और कर सकते हैं तो उस कंडीशन में जो है हमें आ, कौन से जो है पोस्ट के लिए एलिजिबल माना जाएगा उसके रिगार्डिंग जानकारी दे दीजिए। और साथ ही साथ जो कंप्यूटर कोर्स का डिटेल्स है या फिर जो टाइपिंग का डिटेल्स है वहाँ पे डालने में हमें दिक्कत आ रही है तो उसको बता दीजिए कैसे डालना है। तो आज की इस वीडियो में इसी से रिलेवेंट जो जानकारी आपको प्रोवाइड करेंगे कि पोस्ट प्रेफरेंस आपको कैसे देना है, कब देना है। इसके साथ ही साथ जो टेक्निकल स्किल में आपका जो कंप्यूटर टाइपिंग का जो सर्टिफिकेट नंबर मांगा गया है, फिर सर्टिफिकेट का डिटेल्स मांगा गया है, उसको कैसे डालेंगे और साथ ही साथ कोर्स डिटेल्स कैसे डालेंगे कंप्यूटर वाला। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, आप फॉर्म को फिल कर रहे होंगे तो यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में जो है आप मैट्रिक और इंटर का जो है जानकारी तो ईजिली भर सकते हैं, आपके पास होगा ही, ठीक है। लेकिन यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों को जो है टेक्निकल स्किल में जो है यहाँ पे दिक्कत हो रहा है फॉर्म को फिल करते समय। तो टेक्निकल स्किल कैसे भरना है और यहीं से जो है डिसाइड होगा कि आप जो है कौन से पदों के लिए एलिजिबल हो पाएंगे, क्योंकि इसमें आप सभी जानते हैं कि इसमें जो है काफ़ी सारे अलग अलग प्रकार के जो पद है जिसके लिए यहाँ पे आवेदन लिए जा रहे हैं। तो इसी के रिगार्डिंग हम बात करेंगे कि आप कौन सी जानकारी भरेंगे तो आप जो है कौन से पोस्ट के लिए एलिजिबल हो पाएंगे, यहीं से जो है आपको डिसाइड करना है। तो सबसे पहले मैट्रिक और इंटरमीडिएट की जानकारी तो आपको भरना कंपलसरी है, ये हर हालत में भरना है, नहीं तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। देखिए दोस्तों, वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप बीएसएससी के जीके और जीएस की तैयारी करना चाहते हैं तो हम आपको बेस्ट बुक के बारे में बता देते हैं, जो कि किरण पब्लिकेशन के द्वारा प्रकाशित किया गया है। इसमें आप देखेंगे सामान्य ज्ञान का जो बुक है जो कि NCERT के नया पैटर्न पर जो है आधारित है। इसमें आप देख सकते हैं कि इतिहास, आज़ादी के बाद का भारत से लेकर जो है नैनो टेक्नोलॉजी तक के जो क्वेश्चन है आपको देखने को मिलेंगे, जिसके माध्यम से जो है बड़ी आसानी से अपना तैयारी जो है सामान्य ज्ञान का कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ सामान्य अध्ययन का आप देखेंगे तो यहाँ पे सॉल्व पेपर आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें चौदह हज़ार तीन सौ प्लस जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और ये जो है चैप्टर वाइज, टाइप वाइज और टॉपिक वाइज जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इसका जो लिंक है हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जहाँ से आप इसको घर बैठे ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं और अपना जो जीके जीएस की तैयारी है पचहत्तर अंकों तक की कर सकते हैं। अब वीडियो में यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे जो टेक्निकल स्किल है आप इसको चाहें तो जो भी इसमें टाइपिंग मांगा गया है उसको भी स्किप कर सकते हैं और आपने कंप्यूटर का कोर्स नहीं किया हुआ है तो इसको भी नो करके आप स्किप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप स्किप करेंगे तो आपको जो है कौन से पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं माना जाएगा, उसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए यहाँ पे आएंगे तो ये जो है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसमें जो है 22 प्रकार के अलग अलग जैसे यहाँ पे पद रखे गए हैं। जितने भी निम्न वर्गीय लिपिक की पोस्ट है आप यहाँ पे देखेंगे अलग अलग विभाग में, उन सब में जो है कंप्यूटर के ज्ञान के साथ साथ जो है कंप्यूटर पे टाइपिंग भी यहाँ पे मांगा गया है, ठीक है। किसी में हिंदी अंग्रेजी का जो है टाइपिंग यहाँ पे मांगा गया है और किसी में कंप्यूटर का जो है संचालन के साथ साथ जो है टाइपिंग और दोनों चीज़ों मांगा गया है। मतलब सभी में देखेंगे तो कंप्यूटर का कोर्स और कंप्यूटर का ज्ञान और कंप्यूटर का जो है टाइपिंग यहाँ पे मांगा गया है। आप यहाँ पे आएंगे तो दो ऐसे पोस्ट है जिसमें जो है आप इंटरमीडिएट पे अप्लाई कर पाएंगे, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं फाइलेरिया निरीक्षक का और साथ ही साथ यहाँ पे राजस्व कर्मचारी का। तो यहाँ पे मान लीजिए अगर आप टेक्निकल स्किल में कुछ भी नहीं डालते हैं तो आप जो है दो ही पोस्ट के लिए एलिजिबल हो पाएंगे, जैसे कि फाइलेरिया निरीक्षक और यहाँ पे राजस्व कर्मचारी। बाकी जितने भी पोस्ट है उन सभी में जो है कंप्यूटर का ज्ञान यहाँ पे और कंप्यूटर पर टाइपिंग यहाँ पे मांगा गया है। तो यहीं से जो है डिसाइड होगा कि आप जो है कौन से कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। यहाँ तक समझ में आ गया। अब यहाँ पे देखिए आप में से काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं कि हमारे पास जो है हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग का एक ही सर्टिफिकेट है तो हम कैसे भरेंगे, क्योंकि हमने जो वीडियो बनाया था उसमें आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कहा था। तो हम आपको बता देंगे, देखिए अगर आपके पास इस तरह का सर्टिफिकेट होगा जिसमें हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग का जो है एक ही सर्टिफिकेट होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो आपका सर्टिफिकेट नंबर ये है और इशू डेट ये है, ठीक है। और इंस्टीट्यूट का नेम आपको देखने को मिल ही रहा है कि कौन से इंस्टीट्यूट से आपने किया हुआ है, तो उसकी जानकारी जो है आपको यहाँ पे भर देना है। जैसे कि जो भी आपने इंस्टीट्यूट से किया हुआ है तो सेम जानकारी भर देंगे। अगर आपका इंग्लिश हिंदी दोनों एक ही जगह से है तो, और सर्टिफिकेट नंबर भी सेम डाल देंगे और आपका सर्टिफिकेट इशू डेट भी सेम यहाँ पे डाल देंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। यहाँ तक कंफर्म हो गया। लेकिन अगर आपने हिंदी और इंग्लिश अलग अलग किया होगा तो अलग अलग आपके पास सर्टिफिकेट होगा, उसकी जानकारी आपको भरना होगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आपने टाइपिंग किया हुआ है तो उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। साफ साफ यहाँ पे उसकी जानकारी मांगी जा रही है। आप इसको स्किप करेंगे तो इसका मतलब यह है कि आपको टाइपिंग नहीं आता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मांगा जा रहा है तो आपको देना है। यहाँ तक कंफर्म आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे जो कंप्यूटर से रिलेटेड कोर्स है आप यहाँ पे यस करेंगे तो आप जो है कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी जानकारी है आपको भरना होगा, जैसे कि आ, कौन से इंस्टीट्यूट से आपने किया हुआ है, कोर्स का डिटेल्स क्या है, मतलब आपने कौन सा कोर्स किया हुआ है, ए डी सी ए किया हुआ है, डी सी ए किया हुआ है, या फिर और भी कोई अपने कंप्यूटर संबंधित कोई कोर्स किया हुआ है तो उसकी जानकारी भरेंगे। फिर सर्टिफिकेट इशू डेट डालेंगे और सर्टिफिकेट नंबर डालेंगे। मेरे पास जो है देख सकते हैं कि ए डी सी ए का जो है यहाँ पे कोर्स है, advance diploma in computer application का एक साल का जो है कोर्स होता है। तो यहाँ पे देखेंगे तो इसका जो है मार्कशीट नंबर मिल जाएगा, यहाँ पे इसका इशू डेट मिल जाएगा और साथ ही साथ यहाँ पे इंस्टीट्यूट का नाम भी मिल जाएगा कि कौन से इंस्टीट्यूट से आपने किया हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से इसकी जानकारी जो है आपको यहाँ पे आसानी से फिलअप कर देना है, यस करके फिलअप कर सकते हैं। अब यहाँ पे मान लीजिए आपके पास टाइपिंग का सर्टिफिकेट नहीं है तो आप इसको छोड़ सकते हैं, या फिर चाहे तो बनवा कर जो है आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बनवा लीजिएगा, इजीली बन जाएगा, उसके बाद उसको भर के जो है फॉर्म को फिल करिएगा। और आपके पास कंप्यूटर का सर्टिफिकेट नहीं है तो भी बनवा कर जो है यहाँ पर डालिएगा, बैक डेट में आप यहाँ पे डाल दीजिएगा तो क्या होगा कि जितने भी ये सारे पोस्ट हैं उसके लिए आप एलिजिबल हो पाएंगे, नहीं तो दो ही पोस्ट के लिए आप एलिजिबल रह पाएंगे। इन बातों का ध्यान रखेंगे। अब आप में से काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि जो आपने फॉर्म फिल करके दिखाया हुआ है उसमें जो है किसी प्रकार का कोई भी आपने पोस्ट प्रेफरेंस नहीं दिया हुआ है, मतलब इसमें अलग अलग प्रकार की पोस्ट है, जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देखेंगे तो हम कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं इसकी जानकारी हम पोस्ट प्रेफरेंस में दिए ही नहीं है। तो आपको बता देंगे, देखिए इसमें जो है ये आप पहली बार फॉर्म फिल कर रहे हैं तो प्री के लिए भर रहे हैं, इसके बाद जो है मेंस के लिए आपसे फॉर्म फिल करवाया जाएगा। तो आपको बता दें कि प्री में जो है इसका कोई भी पोस्ट प्रेफरेंस आपको नहीं देना है, केवल आपको फॉर्म को फिल करना है। हो सकता है कि मेंस में जो है आपका पोस्ट का जो प्रेफरेंस है वो पूछा जाएगा, और नहीं तो जो भी आप मेंस में जो अंक लेकर आएंगे उस पर डिसाइड किया जाएगा कि आप जो है कौन से पोस्ट के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। ठीक है, ये दो चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ, समझ लीजिएगा। पर आपका जो है प्री वाला जो फॉर्म फिल हो रहा है अभी वाला, उसमें किसी प्रकार का कोई भी पोस्ट प्रेफरेंस आपको नहीं देना है, फॉर्म को फिल कर देना है। हो सकता है कि जब मेंस का फॉर्म फिल करेंगे उस समय जो है पोस्ट प्रेफरेंस आपको देना पड़ सकता है, नहीं तो जो भी आप मेंस में अंक प्राप्त करेंगे जिस पे आपका मेरिट बनेगा उसके हिसाब से देखा जाएगा कि आप जो है कौन से पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। तो इन बातों को ध्यान आप रख सकते हैं, समझ सकते हैं कि आपका ये डाउट्स क्लियर हो गया। यहाँ पे आपको हम बता देंगे, देखिए अगर आपके पास टेक्निकल स्किल नहीं है तो प्लीज़ इसका सर्टिफिकेट बनवा कर लगवा दीजिएगा, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे पोस्ट है जिसके लिए आप एलिजिबल नहीं हो पाएंगे अगर आप ये जानकारी नहीं भरेंगे, जहाँ तक मैं मानता हूँ। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि इसका नोटिफिकेशन देखेंगे तो इसमें जो है जो भी इस एग्जाम होने वाले हैं उसकी भी जानकारी यहाँ पे दे दी गई है। तो अगर आप कहेंगे तो हम अलग से जो है सिलेबस का एक वीडियो लेकर आएंगे जिसमें आपको बताएंगे कि प्रारंभिक परीक्षा का जो है सिलेबस क्या रहेगा, किस तरह से कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्वालिफाइंग मार्क्स क्या रहेगा। तो ऑलमोस्ट उस वीडियो में जो है हम आपको क्लियर करके बता देंगे। फिलहाल आपको समझ में आ गया कि पोस्ट प्रेफरेंस यहाँ पे नहीं देना है और कंप्यूटर का जो डिटेल्स है, सर्टिफिकेट का डिटेल्स है, उसको कैसे आपको डालना है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी बता दिया कि बिना कंप्यूटर कोर्स और टाइपिंग के आपके पास जो है क्या विकल्प है, कौन से पोस्ट पे आप जो है एलिजिबल हो पाएंगे, और कंप्यूटर और टाइपिंग की जानकारी देते हैं तो आप जो है कौन से कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा और पोस्ट प्रेफरेंस के रिगार्डिंग में हमने जानकारी दे दी है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपके मन में कोई भी सवाल होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you very much.